हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. And friends, इस वीडियो में बात करने वाले हैं Tata Motors के स्टॉक के बारे में। फ्रेंड्स, Tata Motors में आपको देखने को मिलेगा कि कह सकते हैं कि आज एक अपसाइड देखने को मिली, पाँच सौ उन्नीस रुपये तक गया, बट वापस से एक डाउन साइड आ गई। अब डाउन साइड में देखिए कोई Tata Motors का बड़ा हाथ नहीं था, because market के अंदर एक गिरावट थी, काफ़ी बड़ी गिरावट थी, जिसका यहाँ पे थोड़ा बहुत इफेक्ट आता हुआ देखने को मिला। But Tata Power definitely friends आज आउट परफॉर्म करता हुआ देखने को मिला। आउट परफॉर्म क्यों कह रहा हूँ मैं, because देखिए मार्केट इतना ख़राब था, उसके बावजूद एक बहुत बढ़िया तेज़ी हम कह सकते हैं कि स्टॉक में आती हुई देखने को मिली, भले वो एक से दो परसेंट की, लेकिन दोस्तों एक ख़राब मार्केट में तो ये इंपॉर्टेंट है। अब तेज़ी के पीछे की वजह क्या है, जो आज स्टॉक आपको गिरता हुआ देखने को क्यों नहीं मिला, उसके पीछे एक इंपॉर्टेंट है वजह, वो आपको इस वीडियो में पता चलेगी। एंड Tata Motors के ऊपर भी एक बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है, एंड ये खबर डेफिनेटली फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा बढ़िया है, तो वीडियो को पूरा आप ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़ें तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके एंड चैनल को सब्सक्राइब करके आप ज़रूर जाइएगा। सो फ्रेंड्स, Tata Motors आज कह सकते हैं कि काफ़ी वॉलेटाइल रहता हुआ देखने को मिला। शुरुआती कह सकते हैं कि दस मिनट के अंदर तो ऐसा लग रहा था कि स्टॉक में आज एक ब्रेकआउट क्लियर कट आ गया है, बट जिस, अ, कह सकते हैं तेज़ी से स्टॉक नीचे आता हुआ देखने को मिला, वो सारी तेज़ी देखिए स्टॉक ने गंवा दी एंड एक परसेंट से ज़्यादा में आपको डाउन होता हुआ देखने को मिला। आज अगर आप देखेंगे तो पाँच सौ उन्नीस जैसे मैंने कहा कि एक हाई बनता हुआ देखने को मिला एंड पाँच सौ एक का लो बनता हुआ देखने को मिला। बट कह सकते हैं जैसे मैंने आपको शुरुआत में कहा कि मार्केट के गिरावट के कारण देखिए वो गिरावट आती हुई देखने को मिली, अदरवाइज़ कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए आज इतना गिरना अगर, अगर मार्केट को देखेंगे तो। एंड Tata Motors में फ्रेंड्स अब एक जोन बन चुका है, वो जोन क्या है ये आप इंपॉर्टेंट समझिए। पहले देखिए स्टॉक पाँच सौ दस रुपये के आसपास अटकता था, अब आपको देखने को मिल रहा है स्टॉक पाँच सौ बीस रुपये के आसपास अटक रहा है, पाँच सौ बीस रुपये के लेवल को क्रॉस नहीं कर पा रहा है और ये आपको लगातार देखने को मिलेगा। लगातार आपको देखने को मिल रहा है कि स्टॉक उन्हीं लेवल्स के आसपास जाता है, then वापस से अटक जाता है एंड फिर आपको यहाँ पे गिरावट बनती हुई देखने को मिलती है। बट इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स यही कि Tata Motors जिस प्रकार से काम कर रहा है वो बहुत ज़्यादा बढ़िया है। अब वो क्यों बढ़िया है, चलिए सबसे पहले इस खबर के ऊपर नज़र डाल लेते हैं, फिर आपको बताऊंगा वो। सो फ्रेंड, जो खबर निकल के आई है वो एक घंटे पहले निकल के आई है एंड खबर के अकॉर्डिंग टाटा पंच, जो याद रखिएगा कंपनी ने अभी एक कार लॉन्च करी थी जिसका नाम टाटा पंच था और वो बन गई है second best selling Tata car within twelve days of its launch. ये बहुत बड़ी खबर है फ्रेंड्स। टाटा पंच इनकी सेकंड बेस्ट सेलिंग कार बन चुकी है जो पिछले बारह दिन के अंदर बहुत ज़्यादा देखिए बिक्री होती हुई देखने को मिली है। Tata Punch has become the second best selling Tata car in India within twelve days of its official launch. This sub-compact S U V is priced between five point four nine lakh to nine point oh nine lakh ex showroom Delhi. So friends, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा टाटा पंच जो है वो सबसे ज़्यादा सेलिंग कार बन गई, सेकंड बेस्ट सेलिंग कार बन गई है टाटास की। एंड पिछले बारह दिन के अंदर जो तगड़ी देखिए कह सकते हैं आपको रिकॉर्ड तोड़ सेलिंग होती हुई देखने को मिली है, वो डेफिनेटली फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा बढ़िया है एंड ये सेकंड बेस्ट सेलिंग कार बन चुकी है। अब कितना सेलिंग हुआ है चलिए इसके ऊपर डाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स Tata Motors ने देखिए करीबन आठ हज़ार चार सौ तिरपन eight four five three units देखिए टाटा पंच के बेच दिए और जो सबसे पहले बेचे थे वो देखिए ten thousand and ninety six units बेचे थे। बट इंपॉर्टेंट क्या है फ्रेंड्स, वो टाटा नेक्सॉन के थे। इंपॉर्टेंट क्या है कि इंपॉर्टेंट दोस्तों यही कि कंपनी के जिस तरह से ग्रोथ दिख रही है, जिस तरह से देखिए बिजनेस आउटलुक चेंज हो रहा है एंड जिस प्रकार से अगर आप देखेंगे मार्केट के अंदर वो जो एक सेमीकंडक्टर्स की शॉर्टेज के बारे में खबरें आती थी वो थोड़ी सी अब देखिए आपको जाती हुई देखने को मिल रही है। एंड कंपनीज जो ऑटो कंपनीज है, स्पेशली अगर बात करूँ Tata Motors, M N M, ये सब बहुत ज़्यादा बढ़िया कर रही है। अशोक लेलैंड भी काफ़ी ज़्यादा दोस्तों बढ़िया करती हुई देखने को मिल रही है। इनके जो व्हीकल की सेल्स है वो फ्रेंड्स बहुत बढ़िया तरीके से आपको बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। एंड अगर आगे भी ऐसा ही बढ़ोतरी देखने को मिलेगी तो डेफिनेटली फ्रेंड्स यहाँ पे सो सारी ऑटो कंपनीज है वो बहुत बढ़िया करेगी। बट हमारे लिए इंपॉर्टेंट यही कि Tata Motors बढ़िया करे एंड वो सब जो खबरें निकल के आ रही है फ्रेंड्स वो सारे बहुत बढ़िया है। इन जो सारे अपडेट्स है वो डेफिनेटली फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Tata Motors को लेके। तो फ्रेंड्स ये तो खबर की बात हो गई, लेकिन अब इंपॉर्टेंट क्या है कि Tata Motors में क्या करंट लेवल के आसपास कोई बाइंग इनिशिएट कर सकते हैं। तो डेफिनेटली फ्रेंड्स Tata Motors के अंदर आप करंट लेवल के आसपास बाइंग इनिशिएट कर सकते हैं। अब क्यों कर सकते हैं इसका इंपॉर्टेंट देखिए रीज़न अगर आप देखेंगे तो जिस प्रकार की रिकवरी आ रही है देखिए ऑटो सेक्टर के अंदर, एंड अब सेमीकंडक्टर्स की शॉर्टेज डेफिनेटली फ्रेंड्स थोड़ी सी कम होती हुई देखने को मिल रही है। एंड अगर ये कम होगी तो इसका ऑटोमेटिकली देखिए फ़ायदा इन ऑटो कंपनीज को होगा, because अगर आप देखेंगे जो बुकिंग्स है वो काफ़ी ज़्यादा अभी आपको देखने को मिलेगी। लेकिन बुकिंग के साथ साथ दोस्तों इंपॉर्टेंट क्या होता है, बुकिंग्स तो हो जाती है, लेकिन आगे अगर कंपनी अपने कस्टमर को कार डिलीवर नहीं कर पाते तो देखिए मोस्टली बुकिंग्स वापस से हट भी जाती है। तो ये एक बहुत बड़ा देखिए नुकसान रहता है इन कंपनीज़ को। लेकिन अब मुझे लगता है कि देखिए वो जो सारी बुकिंग्स है उसको भी देखिए किस तरीके से सारी कंपनीज का काम करेगी कि उसको पूरा एग्जीक्यूट कर सके। सो मुझे लगता है कि अब यहाँ पे ऑटो सेक्टर एक बहुत बढ़िया देखिए सेक्टर यहाँ से आप आगे आउटलुक अगर मार्केट में डालें तो definitely auto sector will be the one who will outperform according to me. तो डेफिनेटली Tata Motors के अंदर आपको बाय करना चाहिए। करना क्या है, करंट लेवल के आसपास बाय करना है। पाँच सौ दस रुपये का कल का टारगेट रखना है, पाँच सौ दस then पाँच सौ पंद्रह then पाँच सौ बीस रुपये का। सो स्टॉप लॉस दोस्तों जो लगा के चलना है यहाँ पे आपको वो लगा के चलना है कल के लिए करीबन पाँच सौ रुपये का। अगर फाइव हंड्रेड के बिलो आता है तो दिक्कत है, बट फोर एट्टी रुपीज़ एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट आ जाता है नीचे, तो कल के लिए तो पाँच सौ रुपये का स्टॉप लॉस है। बट अगर कल मार्केट थोड़ा सा बढ़िया रहता है तो डेफिनेटली Tata Motors में एक बढ़िया ट्रेड बन सकता है। तो ये बात हो गई फ्रेंड्स Tata Motors की। अब बात करते हैं Tata Power के ऊपर। सो फ्रेंड्स Tata Power में अगर आप देखेंगे तो आज एक बढ़िया तेज़ी बनती हुई देखने को मिली और कह सकते हैं दिन के हाइस की तरफ Tata Power ने आज क्लोजिंग दिया है। दिन का हाई था 241.30 का और अगर आप चार्ट में देखेंगे तो साफ साफ देखिए एक तेज़ी बिल्ड होती हुई देखने को मिली है Tata Power के अंदर। एंड Tata Power फ्रेंड्स अगर आप देखेंगे तो एक प्रॉफिट बुकिंग के बाद अब वापस से चलने के लिए तैयार हो चुका है।
भले अभी आपको देखने को मिलेगा एक हफ्ते में तीन परसेंट की तेज़ी है, बट लास्ट वन मंथ में डेफिनेटली ट्वेंटी टू परसेंट की जो तेज़ी थी वो मोस्टली कंसोलिडेटिंग होती हुई देखने को मिली है। तो अब फ्रेंड जिस प्रकार से देखिए स्टॉक का चार्ट पैटर्न बन रहा है वो डेफिनेटली एक साफ-साफ संकेत दे रहा है कि TATA POWER कुछ बड़ा करने के लिए तैयारी कर रहा है। एंड ये पहले भी देखिए मैंने आपको कहा था कि TATA POWER जिस तेज़ी से अपने बिजनेस को ग्रोथ दिखा रहा है, अभी देखिए कंपनी के फाइनेंशियल्स निकल के आए, आपने उससे साफ-साफ एक चीज़ नोटिस करी होगी, कंपनी का रेवेन्यू, कंपनी का नेट इनकम, कंपनी का नेट प्रॉफिट मार्जिन, ये सब बढ़ रहे हैं। ऑपरेटिंग इनकम डेफिनेटली एक दिक्कत वाली बात थी, लेकिन कंपनी का कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू इंक्रीज हो रहा है। तो ये सब चीज़ें दोस्तों जो होती हुई देखने को मिली कंपनी के रिजल्ट्स में, वो एक बहुत बड़ा पॉजिटिव है। एंड आने वाले क्वार्टर में तो नंबर्स और भी ज़्यादा बढ़िया निकल के आएंगे, वो साफ-साफ बात है। लेकिन अब इंपॉर्टेंट क्या है, यहाँ पे जो खबरें निकल के आ रही है, अब खबरें में देखिए यहाँ पे TATA POWER की जो रेटिंग बदल दी गई है, और क्या रेटिंग बदली है वो भी पॉजिटिव में। अब देख लीजिए रेटिंग क्या बदली है। तो फ्रेंड्स देखिए खबर, why Moody's has upgraded Tata Power rating. तो देखिए मूडीज़ ने अपग्रेड कर दी है TATA POWER की रेटिंग को। एंड क्या रेटिंग दी है सबसे पहले हम ये देख लेते हैं। तो देखिए rating agency Moody's has assigned B A two rating to Tata Power with the outlook being stable as the companies look set to cash in the on growing renewable energy business. तो देखिए कंपनी का जिस प्रकार से रिन्यूएबल एनर्जी बिजनेस ग्रोथ दिखा रहा है, उसके लिए देखिए सारी जो रेटिंग, रेटिंग एजेंसीज है और मूडी अपने आप में एक बहुत बड़ा नाम है, उन्होंने देखिए रेटिंग को बदल दिया है, बी ए टू कर दिया है। और इनका देखिए साफ-साफ मानना है कि जिस तरीके से कंपनी कैश को जनरेट कर रही है और वो ग्रोथ के ऊपर पैसा लगा रही है, ये अपने आप में आप कह सकते हैं कंपनी के लिए बहुत बढ़िया यहाँ पे आगे साबित हो सकता है। सो फ्रेंड जिस तरीके से अगर आप देखेंगे कंपनी का बिजनेस, कंपनी का मैनेजमेंट जिस तरह से देखिए एक्टिवली वर्क कर रहा है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्यों देखिए रेटिंग एजेंसी कम, आ, TATA POWER की रेटिंग बदल रही है, because देखिए यहाँ पे साफ-साफ ग्रोथ आपको विजिबल होती हुई देखने को मिल रही है। एंड अगर ग्रोथ विजिबल होगी तो डेफिनेटली देखिए कंपनी बढ़िया करती हुई देखने को मिलेगी। एंड मुझे नहीं लगता कि देखिए TATA POWER के अंदर यहाँ से कोई सेलिंग बननी चाहिए ज़्यादा। एंड अगर आप कंपनी में होल्ड कर सकते हैं, शेयर को होल्ड कर सकते हैं, तो देखिए यहाँ से बहुत बढ़िया रिटर्न देगा। इस साल की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आने वाले एक से दो साल आप मान के चलिए TATA POWER के लिए one of the best years आपको रहते हुए देखने को मिलेंगे। तो अब बात करते हैं फ्रेंड्स इसके टारगेट के बारे में। सो फ्रेंड जिन लेवल के आसपास आपको TATA POWER मिल रहा है, मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे ज़्यादा सेलिंग बनना चाहिए, आपको बाइंग डेफिनेटली यहाँ पे इनिशिएट करना चाहिए। और जिस तरह से देखिए आज का चार्ट पैटर्न है वो काफ़ी पॉजिटिव है एंड यहाँ से हो सकता है कि कल TATA POWER आपको 245 की तरफ जाता हुआ देखने को मिले। बस एक चीज़ चाहिए, मार्केट का सहारा, मार्केट पॉजिटिव रहेगा तो डेफिनेटली ये स्टॉक बढ़िया करेगा। तो करना क्या है, करंट लेवल के आसपास बाय करना है, टारगेट रखना है कल के लिए 245 का with a stop loss of 235। So इसको होल्ड करने की सलाह होगी और ढाई सौ रुपये का टारगेट हो सकता है कि बहुत जल्दी आपको आता हुआ देखने को मिले। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.